प्रिविद्यातियों हम गांधी दर्शन पढ़ रहे हैं गांधी दर्शन के अंतरगत हम जो अध्याय पढ़ रहे हैं उसका नाम है राश्टिय स्वातंतरता आंदोलन में गांधी जी का योगदान मैं हमेशा कहता हूँ कि जब किसी व्यक्ति का दर्शन समझना हो तो हमें उस व्यक्ति को समझना चाहिए और किसी व्यक्ति को समझने के लिए उसके कामों को समझना चाहिए और जब वैव्यक्ति गांदी हो तो निश्टित रूप से हमें उनके कामों पर ध्यान देना चाहिए क्यों कि उनके कामों से ही उनका दर्शन प्रतिविंपित होता है दर्शन अपरिका से भारत आने के बाद गांदी जी भारत की राष्ट्री राज नीती पर चाह गए थे पहले उन्होंने भारत का ब्रह्मन किया इसी क्रम में उन्होंने एहमदाबाद चंपारन और खेड़ा इन तीन आंदोलनों को दिशा दी उसके बाद उन्होंने एसाहयोग आंदोलन चलाया फिर बाद में सेविने अवग्या आंदोलन चलाया और एसाहयोग और सेविने अवग्या इन दोनों आंदोलनों को गांदी जी नी बीच में रोप दिया कारण ये था कि वे ये मानते थे कि देश के लोग अभी एक बड़े एहिनसक आन्दोलन में शामिल होने के लिए भागिदार होने के लिए तयार नहीं हुए हैं मैं तो ये तक मानता हूँ कि गांदी जी ये सोचते थे कि लोग तो क्या अभी इस देश के नेता भी बीच में रोखना पड़ता था गांदी जी का यह मानना था कि हिंसा से हम अंग्रेजों को बाहर नहीं कर सकते इस देश पर गांदी इर्विन समझोता परिणाम था सेविन अवग्या अंदोलन का और इस समझोते के संदर्भ में लोगों को यह नाराजगी तो थी ही कि गांद अपने उफान पर जा रहा था लेकिन लोगों को इस बात की भी नाराजगी थी कि गांदी जी ने भगत सिंग, राजगुरू और सुखदेव की फांसी को टलवाने के लिए, फांसी को रुखवाने के लिए कोई प्रयास नहीं किये गांदी जी ने प्रयास किये थे, ऐसे भी कुछ उधारन हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन गांदी जी खुल कर ऐसी किसी भी गतिविदी का सबतन नहीं कर सकते थे, जिसमें हिंसा की गई हूँ 29 मार्च 1931 को कराची में कॉंग्रेस की बैठक हुई थी, इसके 6 दिन पहले देश भक्तों भगत सिंग, राजबूरों और सुपदेव को फांसी हो गई थी कॉंग्रेस ने प्रस्ताव पारित किया इन करांतिकाईयों की वीरता और इनके बलिदान की तारीफ की, लेकिन यह भी कहा कि किसी भी तरह की राजनितिक हिंसा का समर्थन कॉंग्रेस नहीं करेगा कॉंग्रेस दल द्वारा ये कहे जाने के बाद कि वह किसी तरह की राजनितिक हिंसा का समर्थन नहीं करेगा कॉंग्रेस वचन बद्ध हो जाता है कि वह भी ऐसे किसी भी आंदोलन को आगे नहीं बढ़ाएगा जिसमें हिंसा होती हो और इस प्रस्ताव से गांधी जी की धारना की घांधी जी की विचारना की उस्टी ही होती है अब आगे ग्या हो यह इस पश्ट नहीं था आंदोलन को गांधी जी रोख चुके थे लेकिन फिर भी एक बात जरूर हुई कि कॉंग्रेस मजबूती से अंग्रेजियों के सामने एक ऐसे दल की रूप में प्रस्तुत था जिसके साथ बात की जा सकती थी और जो मांग कर सकता था पॉंग्रेस ने भी अब स्पष्ट कर दिया कि वहस्वाधीनता से कम कुछ भी लेने को तयार नहीं है और यह स्पष्टी करण गांदी जी के नेत्रितू में हुआ पूर्ण स्वराज को बाकाइदा परिभाशित किया गया गांदी जी ने बाद में गोल मेट समयलन में भाग लिया लंदन गए वहां से लोट कर आए और यहां उन्हें कहा गया कि आप एक आंदोलन प्रारम कीजिए चाहे तो सभी ने अवग्या आंदोलन पुनाय प्रारम कर दें गांदी जी ने कहा कि मैं पहले वाश्राय विलिंगटन से बात कर लेता हूं विलिंगटन ने मिलने से इंकार कर दिया और उसके बाद गांदी जी ने एक कारे करम दिया वे कारे करम वैसा ही था जैसा ऐस सहयोग और सेविने अवग्या कारे करम थे देश में हलचल हुई नेताओं को गिर्फतार किया गया और वही इस्तिती बन गई जो पहले के आंदोलनों में बनी थी और गांदी जी ने आंदोलन रोप दिया यह सब होता रहा चलता रहा उसके बाद में क्या किया जाए क्योंकि आंदोलन रोकने से यह संदेश गया था कि अब कॉंग्रेस के पास वे शक्ति बची नहीं है कि वे देश के लोगों को उद्वेलित कर सके जड़ा सके अंग्रेज बड़े प्रसन्द हो रहे थे कि हमने वे काम कर दिया जिसके करने से इस देश में ज्यादा समय तक टिका जा सकता है लेकिन बहुत बड़ी भूल की अंग्रेजों ने यह आंदोलंतों कानेजी ने रोका लेकिन इतना तय हो गया कि इस देश के लोगों ने डरना छोड़ दिया वे सीना तान कर सामने खड़े होने को तयार थे सामराजवादी शक्ती अंग्रेज के और आगे जब अवसर आया तो उन्हांने अपना पराग्रम दिखाया गी तो अब एक बहस शुरू हो गई कोंग्रेज के भीतर कि क्या किया जाए गांदी जी ने कहा कि अब लोगों को जादरू करना है तो बजाए राजनेतिक आंदोलन के हमें सामाजिक आंदोलन करना चाहिए लोगों को रशनात्पक कारियों में लगाना चाहिए जैसे दस्त कारी के काम में लगा दिया जाना चाहिए एक दूसरा खेमा था कॉंग्रेस में जो कहता था कि समवैधानिक तोर तरीकों से लड़ना चाहिए 1934 में सेंटर लेजिसलेटिव असेंबली के लिए चुनाव होने वाले थे और एक वर्ग कॉंग्रेस का जिसमें डॉक्टर एमे अंसारी आसिफ अली सत्यमूर्ती भुला भाई देसाई विधान चंदर राई जैसे लोग थे जिन्होंने कहा कि भाई हमें इस समय चुनाव म भाग लेकर और मंत्री मंडल में घुसना चाहिए और वहां विरूद करना चाहिए राजगोपालाचारी जैसे लोग जो जो नो चेंजर समूह के माने जाते थे उन्होंने भी कहा कि हां भाई हमें सत्ता में भागिदार होना चाहिए चुनाव लड़ना चाहिए लेकिन हमा और हमको वैसे ही करना है और एक तीसरा रास्ता भी कॉंग्रेस में निकल कर आ रहा था जो यह कह रहा था कि हमें आंदोलन लगातार चालू रखना चाहिए बले ही उसमें कुछ उभरता हो तो यह जो तीसरी धारा थी कि आंदोलन चालू रहना चाहिए और यह आंदोलन माक्स स्वाद के तजबर होना चाहिए इस तीसरे वर्ग का नितित्व कर रहे थे जवाहरलाल नहरू इस समय गांधी जी और नहरू जी अलग-अलग रास्तों पर चलते दिखाई दे रहे थे नहरू जी ने इस प्रस्ट कहा कि गांधी जी आप यह जो पहले तो संगर्ष करते हैं फिर समझोता करते हैं और उसके बाद फिर संगर्ष करते हैं यह नीति हमको पसंद नहीं है इस नीति के अधार पर आप चल रहे हैं और आप यह मान रहे हैं कि परेशान होकर अंग्रेज एक दिन भारत को सत्ता सौप कर चले जाएंगे यह नहीं हो सकता और यह भी कहा कि गान्दी जी आप यह जो समवैधानिक संस्थाओं में प्रवेश करने के विशय पर चुप रहते हैं आप समर्थक नहीं हैं इस बात के कि समवैधानिक संस्थाओं में प्रवेश किया जाए लेकिन आप अपने प्रभाव का इस्तेमाल करके उन लोगों को रोख भी नहीं रहे हैं, जो इस तरहे से सम्विधानिक संस्थाओं में, निर्वाचन के माध्यम से, जाना चाहते हैं, नहरू का ये कहना था, कि जिस सम्विधान को हम चुनोती दे रहे हैं, उसी सम्विधान के अंतरगत उसी सम्विधान के प्रति निश्ठा प्रकट करते हुए हम आंदोलन कैसे करेंगे हम आजादी कैसे प्राप करेंगे गांदी जी को निरू जी ने कहा कि यह जो जन आंदोलन होता है बले ही उसमें थोड़ी उगरता आ जाए लेकिन यह केंद्री यह धाचे पर चोट करता है व्यवस्था के इतने दिनों तक देश की जनता ने प्रेसिक्शन पाया है आंदोलन का तो अब जब मूल धाचे पर च तो इस तरह से गांदी जी के सामने एक एक चुनोती खड़ी हो गई और वे चुनोती थी अपने ही लोगों के विरोध को सहन करना नेहरू जी का यह मानना था कि आंदोलन लगातार होना चाहिए नतीजे जो हो वे हो स्थिती यह तक बन गई थी कि अंग्रेज मानने लगे थे कि अब कॉंग्रेस में विभाजन हो जाए लेकिन गांदी जी ने कॉंग्रेस को टूटने से बचा गिया पहले तो उन्होंने जो समविधान वादी लोग थे जो व्यवस्था के भीतर भुसकर व्यवस्था से लड़ना चाहते थे उनको अनुमति देती कि आप चुनाव लड़िये और आप विधान मंडलों में विधान मंडल में प्रवेश कर चाहिए इसे आप संसदी राजनिती के माद्यम से सक्रिय रहना चाहते हैं तो रहें जब गांदी जी से कहा गया कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं हम जिस समविधान का विरोध करते हैं उसी समविधान के अधीन रहकर आजाती कैसे प्राप करेंगे तो गांदी जी ने कहा कि हम ऐसे लो सकते हैं लेकिन उनको छोड़ नहीं सकते हैं समय आने बदे समझ जाएंगे आज यही करना उचित है कि उनको छोड़ती जाए गांदी जी ने यह बाद सरदार पठेल को एक पत्र में लिगी तो पटना में 1934 में गांदी जी के दिशा निर्देशन में अखिल भारती कॉंग् में लेने का फैसला कि गांदी जी ने कहा कि कि आप एक चकाचोंद की दुनिया में जा रहे हैं यदि आप जीतेंगे तो आपके सामने बहुत सारी सुधाइं होंगे तो उन्होंने बात करें कि मुझे पूरा विश्वास है कि कि यह लोग राजनीती के ग्लैमर से हो जाएंगे तो स्वराज क्राप्त नहीं है कि गांदी जी ने यह भी समझाया कि मैंने सवीने अवग्या अन्दूदन वापस लिया तो यह सोथ समझ कर लिया लोग ठक चुके थे लोगों को विश्राम की आवश्यक्ता थी लोगों को थोड़ा चिंतन करने की आवश्यक् अन्होंने नहरू से कहा कि मुझे पूरा विश्वास है कि मैं कि मैं हालात की नजाकत को समझ सकता हूँ इस समय है यदि आपन आगे बढ़ते तो अपन को सफलता नहीं में गांदी जी ने कुछ लोगों के विरोध के बाद भी और नहरू जी के कॉंग्रेस के अध्यक्ष बनने का समर्थन किया तो अनेक मौलिक भेद होने के बाद भी कॉंग्रेस में काम करने वारे लोगों के बीच में कॉंग्रेस तूटी नहीं यह आपको ध्यान रखना है और गांदी जी ने यह कहा कि यदि मैं मेरे साथियों को जवरन या मेरे प्रभाव का इस्तेमाल करके समवेधानिक संस्था में प्रवेश से रोगता हूं तो यह भी एक तरह की हिंसा ही नहीं जाने दीजिए और उनको समझने दीजिए तो कॉंग्रेस ने तो कॉंग्रेस से तो गांदी जी ने सितमबर 1934 में इस्तिफादी दिया था देके नहरू ने ये कहा कि कॉंग्रेस को छोड़ने से कुछ नहीं होगा कि कॉंग्रेस के भीतर रहके मत्वेदों का निप्टरा होता रहे और हम आगे बढ़ते रहें नवंबर 1934 में सेंट्रल लेजिसलेटिव असेंबली के विधान मंदर के चुना हुए और भारतियों के लिए जो पचेतर निर्वाचित सीटें आई थी सामने उनमें से 45 पर कॉंग्रेस की जीत हुई और अब लाड विलिंग गटन ने विलाब किया बोले रहे हमने तो सोचा था कि कॉंग्रेस टूट जाएगा और टूटा कॉंग्रेस जी टूटेगा भी नहीं तो कॉंग्रेस का प्रभाव कत्म हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ यह तो गंदी जी जीत हुए इस तरह से बाद में अंग्रेजों ने पुरे परिद्रश्य पर विचार किया और 1935 का अधिनियम लेकर आये हुआ यह अधिनियम के तहत विभीन प्रांतों में विधानमंडल बनेंगे और इससे प्रांतों में कॉंग्रेस के खढे हो जाएंगे और केंदी इस तर पर कॉंग्रेस पूट चाहेगा और यदि उसके बाद भी कोई दम रहेगा अंदोलर में तो उसको अपन पूछर देगे तो अगस्त 1935 में Government of India Act आया उसमें जो वयस्क व्यक्ति हैं देश के उनके छटे हिस्से को ही मत्नान का अधिकार था जो प्रतिरक्षा का विभाग है जो विदेश का विभाग है वह विभाग इसे संगिये विदाईका से बाहर था उस मामले में कुछ नहीं हो सकता था प्रांतिय स्वायत पता का से धांत उन्होंने दिया था और मैं बता चुका हूँ कि यह जो काम उन्होंने किया था कि परांतों में कॉंग्रेस के क्षित्रिय नेता उबर कर आएंगे और वो वहां के सुख सुविधाओं में लग जाएंगे और फिर वो राश्टियां दोरन को भूल जाएंगे तो साफ है वाइसराय लिल लित्गो ने लिखा था कि अधिनियम 1935 तो इसलिए पास किया गया क्योंकि हम समझते थे कि भारत पर अंग्रेजों का प्रभूत्व बरकरा रखने का यह सबसे बड़िया तरीका है हमारा उदेश्चे भारतियों का भला करना नहीं है उन्हों लिखा कि भारतियों के हित्मे संविदान में संशोदन करना हमारी नीती नहीं थी और नहीं हम भारतियों को सत्ता सोपने की जल्दवाजे में थे हमारा तो प्रयास ही था कि जब तक संभव हो भारत ब्रिटिश सामराज्य का हिस्सा बना रहे गांदी जी इस चाल को बहुत अच्छी तरह से समझते थी कॉंग्रेस का प्रांती ये करन नहीं हुआ 1935 के अधिनियम का कॉंग्रेस ने विरोध किया उसे ना मन्जूर कर दिया कॉंग्रेस ने कहा है कि हमें आजाद भारत का संविधान पना नहीं दिया जाए और एक संविधान सवा का गठन किया जाए जिसका देश में वयस्क मतादिकार के आधार पर निर्माण तो अंग्रेजों ने तो 1935 का अधिनियम तुरंद प्रभाव से लागू कर दिया 1937 के प्रारम में चुनाव की घोषना कर दी तो ऐसे वातावरण में कोई नया आंदोलन नहीं चलाये जा सकता था बड़ा सवाल तो ये था कि कॉंग्रेस चुनाव में भाग भी ले लेगी हम विधान मंडलों में प्रवेश भी कर जाएंगे वैधानिक संस्थाओं में लेकिन उसके बात क्या करेंगे जिस सम्विधान का विरोध कर रहे हैं उस सम्विधान के तहट हम किस तरह से शासन कर पाएंगे ये बड़ा प्रश्ण था और इसी लिए नहरूजी सुवाशन रबोस और तूसरे कुस नेता विधान मंडलों के वैधानिक संस्थाएं हैं उनके चुनाव में भाग लेना नहीं चाहते थे क्योंकि ये चुनाव में भाग ले लिया तो ये स्पस्ट हो जाएगा कि हम 1935 के कानून का समर्थन करते हैं हेरूजी ने कहा कि ये तो फिर खुद को दोशी ठहराना हो जाएगा उन्होंने कहा कि ये तो बिना अधिकार के जिम्मेदारी डोने जैसा काम हो जाएगा ये हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि नहीं तो राजे बदल रहा है और नहीं सत्ता का ढाचा बदल रहा है कांग्रेस जन्ता से क्या कहेगी जाके राष्टिय आंदोलन के लिए लोग पूछेंगे कि राष्टिय आंदोलन के लिए आप क्या कर रहे हैं तो कंग्रेस के लोग क्या कहेंगी और इस तरह से तो हम एक तरह से जन्ता के का शोशन ही करेंगे यह नहरूजी के पुस्पष्ट विचाप थे इस मामिले में संसत में घुसकर सरकारी कदमों का विरुद नहीं किया जा सकता लेकिन जो लोग इस बात के समर्थक थे कि हमें संस्ताओं में घुसना चाहिए उन्होंने कहा कि हमें सम्विधानवादी ने कहुँ हम वैधानिक संस्ताओं के अंदर तो कॉंग्रेश की नीटियों का विरुद करेंगे ही अंग्रेशों का विरुद करेंगे ही लेकिन उसके बाहर भी हम बड़ा आंदुलन खड़ा कर सकते हैं और इदि आंदुलन होगा तो हम उस आंदुलन के साथ रहेंगे गांधी जी ने इस सारे विशेय पर बहुत जादा नहीं लिखा, कम लिखा है लेकिन हमेशा उन्होंने जब कभी उनको अपने मन की बात खेने का अवसर मिला तो ये कहा कि मैं इस तरह से समवैधानिक संस्थाओं में उन समवैधानिक संस्थाओं में जो अंग्रेजों की हैं भार्कियों के प्रिवेश का समा तक नहीं हूँ लेकिन कई राजनेतिक विवश्टाएं होती हैं जिनके तहत सामुहिक निर्णे का या बहुमत का स्वागत किया जाता है और गांठी जी इसी दिए समवैधानिक संस्थाओं के अंदर प्रिवेश करने का गांठी जी से कहा गया कि फिर अब आप कोई आंदोलन शुरू कीजिये तो गांठी जी ने कहा कि अभी सबीने अवग्या आंदोलन शुरू करने का समय आया नहीं है एक बार यह निर्वाचन हो जाए उसके बाद में कुछ सोचेंगे कांग्रेस का चुनाव प्रचार बड़ा प्रभावी रहा कांग्रेस के नेता गाउं गाउं गए शहर शहर गए अपने बात कही यह अलग बात है कि गांधी जी ने एक भी सभा को संबोतित नहीं किया वे उचित समय का इंतिजार कर रहे थे आपको इस बात को इस रूप में लेना चाहिए कांग्रेस को चुनाव में जोड़दार सफलता मिली 1161 सीटों पर कॉंग्रेस ने चुनाव लड़ा था उसमें से 716 बरवे जीती थी छे परांतों में उसको स्पष्ट बहुमत मिला था और अब अंग्रेजों के पसीनी चूट गए कि सम्विधान हमारा और अंदर गुस्वे भारती अब नहरु जी को ये समझ में आने लगा कि गांधी जी की वहनीती जिसमें संगर्ष समझोता और फिर संगर्ष शामिल था कारिक्रम था जिसका वहनीती सफल थी और छे परांतों में कॉंग्रेस की सरकार बनी बंगाल असाम उत्तर पर चिमा परांत पंजाब और संगर्ष का विभाजन नहीं हुआ कॉंग्रेस में एक नया जोश आ गया प्रांतों में कॉंग्रेस के जो नेता खड़े हुए वे कॉंग्रेस को राष्टिय दिश्टि से मजबूत करने वाले इसी दुए अंग्रेजों की सोस के अनुसार वो प्रांती एक शत्रप नहीं बने और ये लोग जो जीत कर गए थे इन लोगों पर जो कॉंग्रेस की केंद्रिय कारेकारणी है उसका पूरा नियंतरन था 1938 के हरिपूरा कॉंग्रेस अधिवेशन में सुभास बोस को अध्यक्ष चुना गया और इस तरह से यह एक चरण पूरा होता है राष्टिय अंदोलन का जिसमें गांधी जी एक आंदोलन को प्रारंप करते हैं उसे रोबते हैं और फिर कॉंग्रेस समवैधानिक संस्ताओं में प्रवेश कर जाती है और अंग्रेजों के लिए यह स्थिती अप्री यह स्थिती थी वे चाहकर भी अब कॉंग्रेस वालों को समवैधानिक संस्ताओं से बाहर ने निकाल सकते थी इसके आगे गांधी जी भारत छोड़ो आंदोलन पर आरम करते हैं और अगली कड़ी में हम भारत छोड़ो आंदोलन पर बात करेंगे तब तक के लिए नमस्कार